प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों national means cum merit scholarship exam के लिए आज हम लोग विज्ञान की क्लास में पढ़ेंगे एक महत्वपूर्ण चैप्टर जिसका नाम है भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। इसके अलावा आपके आसपास में जो भी परिवर्तन होते हैं उसके बारे में चैप्टर आपका कक्षा सात की किताब में दिया गया है, तो उसी से संबंधित जो भी प्रश्न आपके इम्पोर्टेंट हैं वो इस वीडियो में पढ़ेंगे। और सबसे पहले तो कुछ आए हुए प्रश्नों को पढ़ते हैं। पहला प्रश्न जैसे आपका दिया गया है, जंग लगने के प्रक्रम को बढ़ाता है। तो ये बच्चों प्रश्न 2012 की परीक्षा में आया था और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, आने के चांस हैं इसके। तो जंग लगने के प्रक्रम को बढ़ाता है सामान्य जल, नदी का जल, समुद्र का जल या नम वायु। तो इसका बच्चों सही जवाब हो जाएगा जो नम वायु होती है वो जंग लगाने के प्रक्रम को बढ़ा देती है, अर्थात नम वायु से लोहे में जंग अधिक लगती है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर दो, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारक है। ये 2015 में बच्चों पूछा गया प्रश्न है, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या नियान। तो लोहे में जंग लगती है मुख्य रूप से ऑक्सीजन के कारण। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि लोहा जो होता है नमी में, नमी की उपस्थिति में ऑक्सीजन से क्रिया करके आयरन ऑक्साइड बना लेता है, इससे जो है जंग का निर्माण हो जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन चूने के पानी को दूधिया कर देता है? तो चूने के पानी को दूधिया कौन करता है? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या फिर क्लोरीन। तो कौन सा सही जवाब बच्चों हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन का बच्चों राइट आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन, कार्बन डाइऑक्साइड। जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ये चूने की पानी को दूधिया कर देती है। तो राइट आंसर बच्चों आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। और ये बच्चों दो बार प्रश्न पूछा गया है, 2013 और 2018 में। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति में लोहे में जंग लगता है? 2021 में प्रश्न पूछा गया, सेम वही प्रश्न पूछा जा रहा है। शुष्क वायु में, नम वायु में, केवल नमी में, इन सभी में। तो केवल नमी में तो नहीं है, नमी होनी चाहिए और ऑक्सीजन होनी चाहिए तभी जंग लगेगा। तो बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा, नम वायु में जो है जंग लगती है लोहे में। 2021 का प्रश्न है। 2023 में बच्चों इस चैप्टर से प्रश्न पूछा गया, एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। मोम का पिघलना, चीनी का शरबत, लोहे में जंग लगना, नमक और पानी का घोल। तो रासायनिक परिवर्तन कौन सा है इसमें? लोहे में जंग लगना। लोहे में जंग लगना क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है, तीव्र गति से होने वाला परिवर्तन है।
कौन सा परिवर्तन तीव्र गति से होता है? दूध से दही का बनना, पेड़ पर आम का पकना, गुब्बारे का फूटना, लोहे में जंग लगना। तो ये आपका जो गुब्बारे का फूटना है ये आपका तीव्र परिवर्तन होता है, जैसे ही फटेगा एकदम से फट जाएगा, तो तीव्र परिवर्तन हो गया। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, रोटी में फफूंद लगना है अनुकूल परिवर्तन, प्रतिकूल परिवर्तन, प्रत्यावर्तित परिवर्तन या कृत्रिम परिवर्तन। तो रोटी में फफूंद का लगना बच्चों ये प्रतिकूल परिवर्तन है। क्यों? क्योंकि अनुकूल परिवर्तन वो होते हैं जो मनुष्य के लिए लाभदायक होते हैं, और जो प्रतिकूल परिवर्तन होते हैं वो मनुष्य के लिए हानिकारक होते हैं। तो ऐसे हम इसको समझ सकते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? मोमबत्ती का जलना, बर्फ का पिघलना, नमक का जल में घुलना या मोम का पिघलना। तो कौन सा सही जवाब हो जाएगा बच्चों? रासायनिक परिवर्तन की बात करेंगे तो आपका मोमबत्ती का जलना ये रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। A option is the right answer. बर्फ का पिघलना, नमक का जल में जो है घुलना या मोम का पिघलना, ये सभी भौतिक परिवर्तन के उदाहरण दिए गए हैं और उदाहरण ही आपसे ज़्यादातर पूछता है, तो आप इन उदाहरणों को जरूर याद रखें। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? कागज़ के टुकड़े, बड़े टुकड़े को छोटे छोटे टुकड़े में बदल देंगे। बी ऑप्शन है कोयले को पीस कर पाउडर बना देंगे, या कागज़ का जलना, या कांच की बोतल का टूटना। तो राइट आंसर बच्चों हो जाएगा जो कागज़ का जलना है ये रासायनिक परिवर्तन होता है। अब दोनों परिवर्तन में थोड़ा सा अंतर आप समझ लीजिए। रासायनिक परिवर्तन वह परिवर्तन होते हैं जिसके फलस्वरूप एक नया पदार्थ बनता है, ठीक, एक नया पदार्थ बनेगा। जैसे मान लो कागज़ जल गया तो जलने के बाद वो राख बन जाएगा, ठीक, तो ये क्या है, रासायनिक परिवर्तन है, हम उसको दोबारा उसी अवस्था में नहीं ला सकते हैं। इसके अलावा जैसे दूध से दही का बनना, ये रासायनिक परिवर्तन है, तो इसमें जो है एक नया पदार्थ बनता है। जैसे चावल है, चावल का पकना, तो चावल पक करके भात बन जाता है। तो मतलब यही है कि रासायनिक परिवर्तन में ऐसा परिवर्तन है जिसमें एक नया पदार्थ बनता है। भौतिक परिवर्तन की बात करें तो ऐसा परिवर्तन जिसके फलस्वरूप कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, केवल रंग रूप आकार में परिवर्तन किया जाता है और इसमें जो है कोई नया पदार्थ आपका नहीं बनता है। जैसे कागज़ के बड़े टुकड़े को तुमने छोटे छोटे टुकड़ों में बदल दिया तो आकार तो परिवर्तित हो गया, लेकिन इसमें पूरा देखा जाए तो नया पदार्थ नहीं बना, कागज़ के टुकड़े ही हैं हमारे पास। इसके अलावा जैसे मान लो कांच की बोतल टूट गई तो उसका आकार परिवर्तन हुआ, लेकिन जो पदार्थ है वह सेम वही है। तो मतलब पदार्थ के अणुओं में कोई परिवर्तन नहीं होता है, उसके रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है और नया पदार्थ नहीं बनता है। तो ऐसा भौतिक परिवर्तन होता है। तो इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर, ज्वालामुखी का फूटना ये कैसा परिवर्तन है? मंद परिवर्तन, अनुकूल परिवर्तन, प्रत्यावर्तित परिवर्तन या अनियमित परिवर्तन। तो ज्वालामुखी का फूटना बच्चों अनियमित परिवर्तन है, क्योंकि ये मंद परिवर्तन तो है नहीं, क्योंकि ये ज्वालामुखी फूटती है तो एकदम से तीव्र परिवर्तन हो जाता है। अनुकूल परिवर्तन भी नहीं है, क्योंकि अनुकूल परिवर्तन वह होते हैं जो हमारे लिए लाभदायक होते हैं, तो ये भी आपका ऑप्शन में नहीं है। प्रत्यावर्तित परिवर्तन वह होते हैं जो, जैसे मान लो गीली मिट्टी आपके पास है, उससे आप कोई खिलौना बना लें, अगर आपको पसंद नहीं आता तो उसको फिर से गीला करके फिर से जो है उसी रूप में ले आओ। रबड़ को दबा दो, उसका बल हटा दो, उतने फिर आ जाएगी। स्प्रिंग को दबा दो, अपना बल हटाओगे फिर इतने पर आ जाएगी। तो ये प्रत्यावर्तित परिवर्तन है। तो ऐसा तो ज्वालामुखी है ना कि एक बार फटेगा फिर अपने मूल अवस्था को प्राप्त कर लेगा। तो इसलिए जो है राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। अनियमित परिवर्तन होता है, कितने समय फट जाए ये जानकारी नहीं होती। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यावर्तित परिवर्तन नहीं है? कौन सा प्रत्यावर्तित है ये बताना है। दूध का फट जाना ये रासायनिक परिवर्तन है, मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन है, मोम का पिघलना ये आपका हो जाएगा प्रत्यावर्तित परिवर्तन, और सब्जी का पकना ये रासायनिक परिवर्तन। तो मोम का पिघलना ये क्या है? प्रत्यावर्तित है। क्यों है? क्योंकि एक बार मोम को पिघला दो, थोड़ी देर रख दो, ठंडा हो के फिर जम जाएगा वो, तो क्या है, अपने मूल अवस्था में आ जाएगा, तो प्रत्यावर्तित परिवर्तन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के अणुओं में परिवर्तन होता है, नया पदार्थ बन जाता है, कोई पदार्थ नहीं बनता है, पदार्थ के अणुओं में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो इसका बच्चा सही जवाब हो जाएगा भौतिक परिवर्तन में कोई पदार्थ नहीं बनता है। ठीक, सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन नियमित परिवर्तन है? अर्थात क्लियर है कि ये आना है, जैसे वर्षा का होना, तूफान का आना, भूकंप का आना, ज्वालामुखी का फूटना। तो नियमित परिवर्तन में हम इसको रख सकते हैं वर्षा का होना, क्योंकि ये एक मौसम है और मौसम कंफर्म है कि भाई गर्मी आ रही है, गर्मी के बाद आपका जो है बरसात आएगा, बरसात के बाद जो है जाड़ा आएगा, फिर जाड़े के बाद गर्मी आएगी, गर्मी के बाद बरसात। तो ये जो है क्रम है और एक नियमित है, इसलिए इसको हम कह सकते हैं कि नियमित परिवर्तन होगा। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से क्रिस्टलीयकरण द्वारा किन पदार्थों का शुद्ध रूप प्राप्त किया जाता है? फिटकरी, नमक, कॉपर सल्फेट या ये सभी। तो क्रिस्टलीय रूप का मतलब है बालू के रूप में छोटे छोटे टुकड़े, महीन बारीक, है ना, चीज़ें प्राप्त कर ली जाएं। जैसे नमक जो है, नमक का घोल होता है, पहले समुद्र का पानी क्या है, घोल तो होता है नमक का, उसके बाद उसको जो है आ, बिल्कुल जो है वाष्पन क्रिया के द्वारा पानी सुखा दिया जाता है और शेष आपका नमक बचता है। और नमक के वो भी आ, जो है छोटे छोटे टुकड़े।
तो ये क्रिस्टल हो जाते हैं, उसी को क्रिस्टलीकरण कहते हैं। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, फिटकरी नमक और कॉपर सल्फेट को जो है क्रिस्टलीकरण के रूप में प्राप्त किया जाता है। क्रिस्टलीकरण उदाहरण है रासायनिक परिवर्तन का, भौतिक परिवर्तन का या रासायनिक परिवर्तन का। यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया लिखा है या फिर जैविक अभिक्रिया। तो बच्चों ये जो क्रिस्टलीकरण होता है ये भौतिक परिवर्तन होता है, क्योंकि इसमें हम कोई रासायनिक परिवर्तन या कोई नया पदार्थ आपका नहीं बनता है। क्रिस्टलीकरण एक भौतिक परिवर्तन है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भौतिक परिवर्तन में क्या क्या बदलते हैं? आकार बदल जाएगा, आमाप, आमाप का मतलब होता है साइज, साइज आपका बदल सकता है, और रंग व अवस्था बदल सकती है, उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन में तीनों चीज़ें बदल सकती हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? लोहे को जंग लगना सही है, भोजन को पकाना, ए और बी दोनों। तो सही जवाब सी ऑप्शन हो जाएगा, ए और बी दोनों क्या है, रासायनिक परिवर्तन दिए गए हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है, परिवर्तन किस कारक पर निर्भर करता है? अवस्था में परिवर्तन, रचना में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन सही है, उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? जो रासायनिक नहीं है उस पर टिक लगाना है। दूध से दही का बनना रासायनिक परिवर्तन है। कागज़ का गीला होना, कागज़ का जलना रासायनिक परिवर्तन है। कागज़ का सड़ना भी रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा कागज़ का गीला होना, क्योंकि अगर गीला हो जाएगा सुखा दीजिए फिर आपका वही रूप में आ जाएगा। तो बी ऑप्शन बच्चों सही जवाब हो जाएगा, कागज़ का गलना, जो गीला होना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है। बीस नंबर क्वेश्चन है, लोहे पर जंग लगने के लिए क्या आवश्यक है? गर्मी, ऑक्सीजन, नमी, बी और सी दोनों। तो यहाँ पर हमने दो चीज़ें महत्वपूर्ण आप सबको बता दी, ऑक्सीजन और नमी, दो चीज़ें होंगी तो लोहे पर जंग लग जाएगी। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, बी और सी दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, समुद्र तल, समुद्र जल के साधारण नमक किस विधि द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? आसवन द्वारा, वाष्पन द्वारा, हिमकरण द्वारा, विद्युत विश्लेषण द्वारा। तो समुद्र के जल से नमक जो है वो वाष्पन विधि द्वारा जो है प्राप्त किया जाता है, क्योंकि हम जानते हैं क्या होता है जब ज्वार आता है तो उस जो पानी उसका होता है क्यारियों में भर जाता है और वो कुछ दिनों के बाद धीरे धीरे करके वाष्पन के माध्यम से उड़ जाता है और शेष नमक आपका शेष शेष रह जाता है उसमें। इसी प्रकार से नमक जो है प्राप्त किया जाता है, तो वाष्पन विधि द्वारा हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसके रवे अर्थात क्रिस्टल प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं? Sodium chloride, carbon, copper sulphate या आयरन सल्फेट। तो इसका बच्चों सही जवाब है बी ऑप्शन कार्बन। इस क्वेश्चन पर थोड़ा सा डाउट है, आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, कार्बन है या कोई और ऑप्शन है, मुझे तो कार्बन ही लग रहा है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर चौबीस, किसके कारण प्लास्टर ऑफ पेरिस जमता है?
तो किसके कारण प्लास्टर ऑफ पेरिस जमता है? कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रेशन या डिहाइड्रेशन। तो बच्चों डिहाइड्रेशन के कारण प्लास्टर ऑफ पेरिस जम जाता है। डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, लोहे में जंग लगती है तो उसका भार क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, उतना ही रहता है या अननुमेय है? तो राइट आंसर बच्चों हो जाएगा इसका बढ़ेगा। अगर जंग लगेगी लोहे में तो उसका भार क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि रासायनिक परिवर्तन दर्शाती है? बर्फ का पिघलना, क्रिस्टलीकरण, पानी का उबलना, लकड़ी का जलना। तो लकड़ी का जलना जो है वो रासायनिक परिवर्तन को दर्शाती है, बाकी इसमें भौतिक परिवर्तन दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, यशद लेपन की प्रक्रिया में लोहे पर एक पतली चरत परत किस धातु की चढ़ाई जाती है? तो आप सभी को पता है जस्ता यानी जिंक की परत चढ़ाई जाती है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, काटने के पश्चात सेब का भूरे रंग में बदलना उदाहरण है। काटने के बाद सेब का भूरे रंग में बदलना ये रासायनिक परिवर्तन होता है, जो कि डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है? जंग का लगना, चांदी का काला होना, पानी का उबलना, कागज का जलना। तो पानी का उबलना ये भौतिक परिवर्तन है, बाकी शेष जो दिए गए ऑप्शन है वो रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, वह कौन सी प्रक्रिया है जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं? तो उदासीनीकरण, विद्युत अपघटन, आसवन या हाइड्रोलिसिस। तो तीस का बच्चों सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन, उदासीनीकरण। अम्ल और क्षार जब क्रिया करते हैं तो इस क्रिया को उदासीनीकरण क्रिया कहते हैं और इसके फलस्वरूप लवण बनेगा और जल बनेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? शरीर में भोजन का पाचन ये रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही बनना रासायनिक परिवर्तन है। जल का जलवाष्प में परिवर्तित होना, लोहे में जंग लगना ये रासायनिक परिवर्तन है। तो सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। जल का जलवाष्प में बदलना ये भौतिक परिवर्तन का उदाहरण दिया गया है। तो राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये रहे आपके इकतीस प्रश्न जो परिवर्तन यानी भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, इसके अलावा आसपास के होने वाले परिवर्तन चैप्टर से संबंधित थे। और इसी प्रकार से और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और मोबाइल में जितने भी आपके पास ग्रुप हैं सब में शेयर कर दीजिए। और इसके अलावा वीडियो को आप स्टेटस के रूप में लगा दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें और निःशुल्क में तैयारी कर सकें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।